हेलो एवरिवन, आज एक बहुत जरूरी और एक छोटी सी वीडियो आप लोगों के साथ शेर कर रही हूँ और जरूरी इसलिए है कि आज दूद के पैकट सब के लिए सरदर्द बना हुआ है कि इसे disinfect कैसे किया जाए इसे virus मुक्त कैसे किया जाए जिन से भी मेरी बात हुई है सब लोग अपने तरीपे से इसे कर रहे हैं और कुछ इस पर बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा समय लगा रहे हैं तो मैं जैसे इसे disinfect करती हूँ, जो कुछ मैंने पढ़ा है कि क्या सही तरीका है, वो आप लोगों के साथ share करना जरूरी मैंने समझा, तो चलिए देखते हैं कैसे इसे हम disinfect करते हैं, दूद का packet इस समय सबसे ज़ाद सरदर्द बना हुआ है, क्योंकि बाहर से आने वाली यही ए किसी के घर में पेट है, किसी के घर में old age, मरीज है, तो यह तो एक जरूरी चीज है, चाई बननी है, तो इसे हम लेते ही लेते हैं, लेकिन आए देखते हैं इसे कैसे हम virus free करते हैं, इसको लेके लोगों ने कई बखेड़े पाल रखे हाला कि यह उतना दिकत वाला काम है न आता है, तो सबसे पहले मैं अपने सिंग के पास आ गई हूँ, यहाँ पर हमें करना यह है कि अपने सिंग को लॉक कर देना है, इस तरह से, अब पानी इसमें से बाहर नहीं जाएगा, ऐसा सभी जानते हैं, लेकिन हो सकता है, यह सुईधा सबके घर में ना हो, तो एक आपके साथ शेयर करूँगी, तो यह पहला तरीका है, अब मैंने सिंग में लगभग 3 इंच उंचा पानी भर दिया है, और यहाँ पर हमें डिटरजेंट पॉडर, जो वाशिंग पॉडर होता है, बिलकुल साधारन वाशिंग पॉडर, डाल कर हमें जाग बना लेना है, इ इस तरह से आप देख सकते हैं, मैंने पुरा जाग बना लिया है, अब इस जाग में हमें दूद के पैकट को डाल देना है, इस तरह से, और इसे कम से कम 30 सेकेंड तक, या ज्यादा से ज्यादा एक मिनट तक अपने सटिस्पेक्शन के लिए आप इसे यूही पढ़ा रहने दे, अब एक मिनट के बाद हम इसे उलट पलट कर अच्छी तरह से धो देंगे, यूँ तो इसे अब कुछ करने को इसमें बचा नहीं है, क्योंकि ये पहले ही जाग में खुलता रहा है, देखिए ये जो इंफेक्शन है या ये जो वाइरस है, जिसने लोगों की अभी जि हुई है, वो इस जाग में 30 सेकंड में अपना दम तोड़ देता है, इस तरह से वाइरस के पंक बिल्कुल फट जाते हैं, उसकी पूरी बॉड़ी फट जाती है, और अब इसमें करने के लिए कुछ भी नहीं है, तो ये अच्छी तरह से हमने इसको धो दिया है, और अब हम इसकी चावी खीच लेंगे, पानी खुद बखुद निकल जाएगा, देखिए है न, ये कितना आसान तरीका, और खामखा लोगों ने बहुत जादा इस पर मेहनत और समय लगाया हुआ है, तो इसे जान लेना जरूरी है, और जहां ये सहूलत नहीं है, सिंक में, उसके लि अब हमें करना ये है कि लाली खोल देना है, और अच्छी तरह से पानी को निकल जाने देना है, चलिए, तो ये तरीका तो हुआ, पूरा, अब दूसरा तरीका लेखते हूँ, तो दूसरे तरीकी में दोस्तों मैंने एक मीडियम साइज टब में जाग बना लिया है, वही सर्फ का जाग, अब इसमें इस पैकेट को अच्छी तरह से डुबा कर छोड़ देना है, और सेम तरीके से तीस सेकंड से एक मिनट तक इसको इसमें पड़े रहने देना है, फिर इसे मसल मसल कर धो देना है, और नल के नीचे इसे बिल्गुल साब सुथरा कर देना है, तो ये दूसरा तरीका था, तो उमीद है आपने इन दोनों तरीकों को देख लिया, आपको जो भी तरीका ज्यादा पसंद आये, सोईधा जनक लगे, वो आप इस्तामाल कर सकते हैं, और इसमें बहुत ज्यादा मैंने देखा है, कहीं कहीं लोगों ने हलके गर्म पानी में डाला, फिर उसे आदे घंटे तक दूद को पानी में छोड़ दिया, फिर सब के फेन में डाला, फिर उसे छाना और कई बार धोया, ये सब चीजें बिल्कुल जरूरी नहीं है, शिक सेकेंड नहीं वाइरस का दम निकल जाता है, तो उमीद है, आज की वीडियो को आपने इंजॉय किया होगा, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेर करना न भूले, थैंक यू फर वचिंग माई वीडियो, स्टे अट होम, स्टे फिट, बबाई